राज्य सरकार की नाकामियों के खिलाफ कांग्रेस ने सौंपा राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन। खोडनिया जमकर बरसे राज्य सरकार पर। डूंगरपुर जिले के sagwara उपखंड अंतर्गत कांग्रेस पार्टी के ए आई सी सी सदस्य दिनेश खोडनिया ने के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं ने राज्य सरकार के खिलाफ उपखंड अधिकारी को ज्ञापन सौंपकर बताया कि राजस्थान प्रदेश में भाजपा की सरकार लगभग दस माह से कार्यरत है और संपूर्ण तरह से विफल रही है। प्रदेश में आम जनता त्रस्त है और चिकित्सा, शिक्षा, बिजली, पानी, सड़क जैसी मूलभूत सुविधाओं को पूरा करने में पूर्णतया विफल है। वहीं उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा अपराधियों पर लगाम पाने में सफलता नहीं मिल रही है। प्रदेश में महिला अत्याचार, दलित अत्याचार, नाबालिग बच्चों के साथ बलात्कार जैसी घटनाएं, भू माफिया, खनन माफिया, बजरी माफिया अपनी चरम सीमा पर हैं। बेरोजगार युवा भटक रहे हैं और नई भर्तियां नहीं निकाली जा रही हैं। वहीं उन्होंने सरकार की अन्य योजनाओं के बारे में भी जिक्र करते हुए कहा कि पूर्व में कांग्रेस सरकार द्वारा चलाई गई योजनाएं पूरी तरह से लागू नहीं हो रही है और सरकार पूरी तरह से अपने कामों में विफल दिखाई देती है। उन्होंने नगरपालिका के कार्यों के बारे में भी जिक्र करते हुए कहा कि वर्तमान सरकार नगरपालिका को बजट उपलब्ध नहीं करवा पा रही है, जिसकी वजह से कार्य अधूरे अटके पड़े हैं। इस दौरान नगरपालिका अध्यक्ष नरेंद्र खोडनिया, कांग्रेस नगर अध्यक्ष ललित पंचाल, ब्लॉक अध्यक्ष धीरज पंड्या सहित नगरपालिका के कांग्रेस पार्षद कार्यकर्ता मौजूद थे। इस दौरान ए आई सी सी सदस्य दिनेश खोडनिया ने क्या कहा, एक बार सुनिए जरूर।
वर्तमान सरकार जिन झूठों वादों को लेकर के सत्ता में आई थी, पिछले दस महीनों के शासन में ये सरकार हर मामले में फेल हो चुकी है। और इनका एक नारा था कि नहीं सहेगा राजस्थान, तो राजस्थान के अंदर प्रतिदिन दर्जनों नाबालिग बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहा है। रोजगार का कोई साधन ये उपलब्ध नहीं करवा पाए, रोज चोरियां बढ़ रही हैं। इन सब मुद्दों को लेकर के आज राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन दिया गया है। लेकिन सबसे ज्यादा आक्रोश sagwara नगरवासी और sagwara विधानसभा क्षेत्र के लोगों को है इस भारतीय जनता पार्टी के सरकार के खिलाफ कि पिछली सरकार ने, अशोक गहलोत जी की सरकार ने इस sagwara नगर के विकास के लिए चार सौ पच्चीस करोड़ रुपया पेयजल का माही से पानी लाने का और उसके साथ आसपास के सारे गांवों तक हर घर पानी पहुंचाने की जो स्कीम थी वो भी इन्होंने ठंडे बस्ते में डाल दी है। हमारा एक सौ दस करोड़ रुपया सीवरेज का आया है, वो भी ठेकेदारों को ये काम नहीं करने दे रहे हैं।
बीस करोड़ रुपया हमारा sagwara के मैरिज हॉल के लिए स्वीकृत किया हुआ बजट है, वो भी ये सरकार ने रोक लिया है। छह करोड़ रुपया हमारी सभी नसिया जी की पहाड़ियां और पूरे सौंदर्यीकरण के लिए दिया है, उसको भी सरकार ने रोक लिया है। तालाबों को, पांचों तालाबों के लिए टेंडर हो गए हैं, लेकिन ठेकेदार को परेशान किया जा रहा है, काम नहीं करने दिया जा रहा है। इन सब चीजों के कारण कि sagwara के अंदर आज एक सौ बीस साल पुराना नगर पालिका का भवन है, उस जगह पर अगले पचास साल को देखते हुए नगर पालिका बोर्ड ने प्रस्ताव लिया है, शानदार भवन बनाने का नक्शा पास कराया है, उसके ऊपर स्टे लेकर के आए हैं, उसको रोक रहे हैं। अभी सारी समाजों को कि देश की आजादी के बाद पहली बार ये कांग्रेस का बोर्ड है नरेंद्र खोडनिया जी और राजू मामा के नेतृत्व में कि हर समाज को तीस लाख पैंतीस लाख रुपया का सामुदायिक भवन बनाने के प्रस्ताव लेके आए, उसका ये विरोध कर रहे हैं। अभी हमने रामद्वारा के अंदर सामुदायिक भवन का शिलान्यास किया, उसके विरोध में बोल रहे हैं। पाटीदार समाज का दिया, उसके विरोध में बोल रहे हैं कि ये नहीं बनने चाहिए। कुछ न कुछ पॉइंट निकाल करके ये काम को रोक रोक रहे हैं। मैं ऐसे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से निवेदन करना चाहता हूं कि sagwara के पैंतालीस हजार लोगों का नुकसान मत करिए। आप आप सब समाजों के सामुदायिक भवन बन रहे हैं। हमारी कांग्रेस का बोर्ड चाहती है कि हर समाज के पास उसकी स्वयं की भूमि हो। तो इस सात तारीख को अभी जो बोर्ड की बैठक रखी है, sagwara का जो समाज मांगेगा उसको हमारा कांग्रेस का बोर्ड उसको भूमि देने का प्रस्ताव राज्य सरकार को भेजेगी। निःशुल्क भूखंड देने का प्रस्ताव हमने चेयरमैन साहब से और बोर्ड से निवेदन किया है कि सभी समाजों को निःशुल्क भूखंड दिए जाएं। ये प्रस्ताव, सामुदायिक भवन बनाने के प्रस्ताव, गौशाला जो हमारी sagwara में बनी है दानदाताओं ने मिलकर के, उसके लिए भी पहली बार राजस्थान में ये बोर्ड प्रस्ताव लेकर के आई है कि जितनी गौशाला गौ माताएं बाजार में घूम रही हैं उनके संरक्षण के लिए एक फिक्स राशि और कर्मचारी नगर पालिका की तरफ से गौशाला को दिए जाएं। ये पहली बार राजस्थान में हो रहा है। तो इस तरीके के प्रस्ताव हैं जिसके भी विरोध में ये भारतीय जनता पार्टी के लोग शिकायतें कर करके और बोर्ड को परेशान कर रहे हैं, जनता के जो विकास के काम है उसके रोक रहे हैं। इन सब मामलों को लेकर के हमने राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन दिया है। धन्यवाद। जय हिंद।
Sagwara live news. जी हां, लेटेस्ट खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।